हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हैं आप सब ठीक होंगे। आज DFCCIL current affair session में आपका स्वागत है। आज हम बात पार्ट फोर में करने वाले हैं। इससे पहले के तीन पार्ट ऑलरेडी आ चुके हैं, जिसने नहीं देखे जाके देखना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी या फिर आई बटन में दे दूंगी। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत हेल्पफुल, जिन बच्चों के एग्जाम है twenty third, twenty four, twenty five को, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ होने वाली है ये वाली, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। मैं पूरा डिटेल में लेकर आई हूँ इन सीरीज़ में, और सारे करंट अफेयर ऐसे हैं जो कि आएंगे ही आएंगे, हंड्रेड एंड वन परसेंट तो ज़रूर आएंगे अगर आपने पढ़ रखे हैं इसमें से तो। ठीक है, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So the first question is, पहली पूर्णतः वातानुकूलित ट्रेन 1956 में किसके बीच शुरू हुई थी? तो first fully air condition train पूछ रहे हैं किस किस स्टेशन के बीच में शुरू हुई थी और 1956 में शुरू हुई थी ये। तो ये हावड़ा एंड दिल्ली, ठीक है, हावड़ा एंड दिल्ली के बीच में सबसे पहली first fully air condition train शुरू हुई थी 1956 में। नेक्स्ट है अपना, निम्नलिखित में से किस शहर में जल्दी 2021 में भारत की पहली स्वदेशी रूप से डिज़ाइन और विकसित चालक रहित मेट्रो कार का अनावरण किया जाएगा? इंडिया की first indigenously design and develop driverless metro car कहाँ होने वाली है? 2021 में ये बात चल रही थी उस टाइम पे, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बेंगलुरु में। ठीक, नेक्स्ट है, मई 2023 में फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Chevalier de la Legion d'Honneur से किसे सम्मानित किया गया? Chevalier de la Legion d'Honneur से किसे सम्मानित किया गया और ये फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है? तो वो एन चंद्रशेखरन जी को सम्मानित किया गया, जो कि टाटा ग्रुप के चेयरमैन हैं। ठीक, नेक्स्ट है, भारत ओएस भारत का स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम निम्नलिखित में से किस आईआईटी द्वारा विकसित किया गया है? तो ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये किस आईआईटी ने बना रखा है? आईआईटी मद्रास ने। नेक्स्ट है, अगस्त 2022 में हाइड्रोजन ट्रेन शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? तो फर्स्ट कंट्री कौन बन गया है जिसने हाइड्रोजन ट्रेन लॉन्च कर रखी है? तो वो है जर्मनी। ठीक, तो हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला ये तो पहला देश बन गया है। और अगर हम दूसरी बात करें कि इसके बाद पहला और दुनिया का दूसरा देश कौन सा बन गया है, एशिया का तो पहला, दुनिया का दूसरा देश वो चाइना बन चुका है। ठीक, नेक्स्ट है, डैश ने अगस्त 2022 में एक अखिल भारतीय अभियान शुरू किया जिसे ऑपरेशन यात्री सुरक्षा के नाम से जाना जाता है। तो वो किसने शुरू किया? ऑपरेशन यात्री सुरक्षा किसने शुरू किया? इंडियन रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने, आरपीएफ ने, भारतीय रेलवे सुरक्षा बल ने ऑपरेशन यात्री सुरक्षा शुरू किया।
नेक्स्ट है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण N H A I National Highway Authority of India और महाराष्ट्र मेट्रो ने नागपुर में लंबाई डैश लंबाई से सबसे लंबे डबल डेकर मेट्रो पुल और डबल डेकर पुल के निर्माण का विश्व रिकॉर्ड हासिल किया। आप देख सकते हैं तो ये सबसे लॉन्गेस्ट डबल डेकर वाइडक है। तो ये कितने किलोमीटर का है ये क्वेश्चन पूछ रखा है, 3.14 किलोमीटर का है, ठीक है। और थोड़ा बहुत सारे क्वेश्चन लेकर आई हूँ मैं इन सीरीज़ में, एक ही पार्ट में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ 8 या 10 क्वेश्चन है, तीस तीस पैंतीस क्वेश्चन लेकर आई हूँ तो थोड़ा हम फास्ट ट्रैक पे चलेंगे, ठीक है। तो वरना बहुत समय लग जाएगा, आप लोग के लिए भी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन जाएगी, फिर आप लोग देखते नहीं हैं उसको, ठीक। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है global fire power nations index 2023 के अनुसार सैन्य शक्ति के मामले में दुनिया में भारत का रैंक है। तो global fire power nation index की अगर बात होगी तो सैन्य शक्ति के लिए ही बात होगी, तो इसमें भारत की रैंक पूछ रखी है, भारत की फोर्थ रैंक है, ठीक है। बाकी अगर भारत की फोर है तो फर्स्ट सेकंड थर्ड में कौन आया है, तो फर्स्ट में है यूएस, सेकंड में है Russia, then China. Global fire power nation index का अगर क्वेश्चन आएगा आपसे, या तो टॉप थ्री कंट्रीज़ का पूछा जाएगा या फिर इंडिया की रैंक पूछी जाएगी। नेक्स्ट है मई 2023 में हाल में ही खबरों में चर्चित पोएम टू एक डैश है। पोएम से ये मत समझ लेना कविता के बारे में बात चल रही है, तो ये क्या है, ये है ऑर्बिटल एक्सपेरिमेंट मॉड्यूल। तो इसके बारे में ज़रा देखते हैं। तो मिशन का नाम है पोएम, जिसको पूरा फुल फॉर्म है P S L V orbital experimental module, और ये लॉन्च किया गया इन स्पेस ई के द्वारा, ये भी इसरो की एक शाखा है, और लॉन्च किया गया P S L V C fifty five rocket के द्वारा। जो पी एस एल वी है ये पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, और ये जो मिशन था जो लॉन्च किया गया ये सतीश धवन स्पेस सेंटर है श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया गया। और P S L V C fifty five जो रॉकेट है ये, ठीक, ये यूज़ किया गया to launch POEM and two Singapore satellite TeLEOS two and Luminite four. तो ऐसा वैसे भी मैं पूरी इसके बारे में डिटेल में लेकर आई हूँ, पूरी एक इसकी डेडिकेटेड वीडियो थी, जिसने नहीं देखी जाके देखना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। बाकी करंट अफेयर में ये क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, सैटेलाइट वगैरह से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चर्चित निधन से भी पूछे जाएंगे और भी करंट अफेयर से पूछे जाएंगे, इसलिए मैंने इंक्लूड कर रखा है। अगर आपको इस पर एक पूरी डेडिकेटेड वीडियो देखनी है तो मेरे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी मैं, बिल्कुल जाके देखना, या फिर मेरे चैनल में जाके देखना, मैं हर एक टॉपिक पर वीडियो लेकर आती रहती हूँ, ठीक है। नेक्स्ट है भारत में हर साल 12 जनवरी को किसकी जयंती राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाई जाती है? तो नेशनल यूथ डे मनाया जाता है 12 जनवरी को। तो ये किसकी जयंती है ये पूछ रखा है, किसकी याद में मनाई जाती है, ये स्वामी विवेकानंद जी के, ठीक।
तो सेलिब्रेटेड हर साल 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस। तो इसका थीम क्या है इस बार का? विकसित युवा विकसित भारत। वर्ष 1985 में सरकार ने स्वामी विवेकानंद की जयंती में 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस घोषित किया था। पूछ सकते हैं कि कौन से वर्ष को घोषित किया था सबसे पहली बार, ठीक। नेक्स्ट है, भारत के पहले रेलवे विद्यालय राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान का नाम बदल के गति शक्ति विश्वविद्यालय कर दिया है। इसे निम्नलिखित में से किस राज्य में खोला गया है? तो national rail and transport institute का नाम बदल के गति शक्ति विश्वविद्यालय कर दिया है। नाम बदलने वाले क्वेश्चन भी बहुत आते हैं, ठीक है। तो फिलहाल ये पूछ रखा किस राज्य में खोला गया है? गुजरात में, ठीक। तो राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान वडोदरा गुजरात में स्थित भारत का पहला और एकमात्र सिविल सेवा प्रशिक्षण संस्थान है। यह भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय और रूस और चीन के बाद पूरी दुनिया में ऐसा तीसरा है, ठीक है। वैसे तो भारत का पहला है, लेकिन अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो पूरे उसमें तीसरे नंबर पे है, क्योंकि पहला रूस में और चीन में ऑलरेडी खुल चुका है ऐसा, अब भारत में खुल रहा है। वैसे भारत का पहला है तो अपने में इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है, अगले तीन वर्षों की अवधि में कितनी नई पीढ़ी की वंदे भारत ट्रेनें लाई जाएंगी? तो वंदे भारत में मैं इतनी डेडिकेटेड अच्छी वीडियो लेकर आई हूँ, जिसने नहीं देखी जाके देखना। यहाँ तो मैं सिर्फ इतना बता रही हूँ कि कितनी नई ट्रेनें लाई जाएंगी। वहाँ मैंने एक एक बात बता रही कि वंदे भारत पे कब शुरू हुई, कहाँ शुरू हुई, क्या स्पीड थी उसकी, फलाना सब कुछ बता रखा मैंने उसमें, जाके देखना। तो फिलहाल हम यहाँ बात करते हैं वंदे भारत ट्रेनें कितनी लाई जाएंगी, तो वो 400 लाई जाएंगी। अगर मैं पूरी डिटेल में बात करने लग गई वंदे भारत पे तो एक घंटा तो यहीं पर लग जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आप जाके वो वाली वीडियो देखिए। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध व्यक्तिगत बालकृष्ण दोषी का जनवरी 2023 में निधन हो गया। उन्हें निम्नलिखित में से किसके योगदान के लिए जाना जाता है? तो निधन हो गया किसने, हर किसी ने सुना होगा, लेकिन उनको किसके लिए जाना जाता है ये कम लोगों ने सुना होगा। तो ये आर्किटेक्चर, वास्तुकला के लिए उनको जाना जाता था। तो बालकृष्ण विठ्ठल दोषी जो कि महाराष्ट्र पुणे से हैं, वो एक भारतीय वास्तुकार थे, इंडियन आर्किटेक्ट। उनके अचीवमेंट्स लिखे गए हैं यहाँ पे। पद्मश्री मिला उनको 1976 में, प्रित्जर आर्किटेक्चर अवार्ड 2018 में, पद्म भूषण 2020 में, रॉयल गोल्ड मेडल 2022 में, पद्म विभूषण पोस्थुमस 2023 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश 2024 महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी करेगा? यहाँ महिला की बात चले तो अपने में ही इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि अब पहले उतना नहीं दिया जाता था सपोर्ट महिला टीम को, अब बहुत दिया जा रहा है। तो महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? बांग्लादेश कर रहा है, ठीक है। तो बांग्लादेश कर रहा है और इस बार का नाइन्थ एडिशन है, ठीक है। जो अगली बार होगा 2024 में जो होगा वो नाइन्थ एडिशन होगा, क्योंकि 2023 का ऑलरेडी हो चुका है, ठीक है। तो 2023 का जो हुआ था वो एट्थ एडिशन था, साउथ अफ्रीका ने होस्ट किया, विनर रहा ऑस्ट्रेलिया, रनर अप रहा साउथ अफ्रीका। और अब जो होगा 2026 में जो होगा वो टेंथ एडिशन होगा, ऑब्वियस है, और उसको होस्ट कंट्री इंग्लैंड रहेगी, ठीक। पूरी डिटेल में वीडियो लाई हूँ, कौन कब, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, जरूर उसको नोट डाउन करिए, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा।
नेक्स्ट है national high speed rail corporation limited NHSRCL के अध्यक्ष का पदभार किसने ग्रहण किया है? अनिल कुमार लाहोटी ने, ठीक। नेक्स्ट है, किस देश ने अक्टूबर 2022 में सबसे लंबी यात्री ट्रेन का संचालन करके विश्व रिकॉर्ड बना दिया है? लॉन्गेस्ट पैसेंजर ट्रेन, तो ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, ठीक है। और कंट्री ने, इंडिया का स्टेट नहीं पूछ रहे, पूरा कंट्री का पूछ रहे हैं। ध्यान से क्वेश्चन भी ध्यान से सुनिएगा आप लोग, स्विट्जरलैंड ने, ठीक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे वंदे भारत ट्रेन के जनक के रूप में जाना जाता था? अगर आपने मेरी वंदे भारत की ट्रेन वाली देखी होगी वीडियो तो आप इसको जरूर टिक कर लेंगे आंसर। तो सुधांशु मणि, ठीक है, Sudhanshu Mani father of Vande Bharat train के रूप में जाने जाते हैं। नेक्स्ट है, चुनावी लोकतंत्र सूचकांक इलेक्ट्रोकल डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? तो भारत की 108वीं रैंक है। मैंने जैसे कि बताया, या तो भारत की रैंक पूछा जाएगा या टॉप थ्री पूछा जाएगा, ठीक है, इंडेक्स रिपोर्ट वाले क्वेश्चन में। तो इंडेक्स का नाम है इलेक्ट्रल डेमोक्रेसी इंडेक्स 2023, वी डैम इंस्टीट्यूट के द्वारा ये पब्लिश किया जाता है। 108वीं रैंक है भारत की, डेनमार्क, स्वीडन, नॉर्वे ये रैंकिंग में चल रहे हैं, ठीक। नेक्स्ट है मो घर माई होम स्कीम, ठीक, मो घर मेरा घर योजना मई 2023 में निम्नलिखित में से किस राज्य में शुरू की गई? तो ये उड़ीसा में शुरू की गई, ठीक है। और मुझे कुछ कह रहे थे कि हिंदी में लेकर आइए, तो मैं हिंदी में भी लेकर आती हूँ और इंग्लिश में भी लेकर आती हूँ कि हिंदी में ही लाइए करके। तो हिंदी में तो मैं ज़रूर ला रही हूँ, बाकी मैं जो रीड कर रही हूँ वो तो हिंदी में ही कर रही हूँ। इंग्लिश बहुत सारे इंग्लिश वाले भी हैं इसलिए इंग्लिश ला रही हूँ। अब मैंने इंग्लिश नहीं बोलती हूँ क्योंकि मैं हिंदी में ही रीड करती हूँ कि मोस्ट ऑफ दी जितने भी हैं वो हिंदी वाले हैं, तो ठीक है, मैं हिंदी इंग्लिश दोनों लाते हैं। देखिए जैसे एक्सप्लेनेशन भी हिंदी इंग्लिश दोनों में है, ठीक। बाकी जो स्कीम चल रही है माई होम स्कीम चल रही है, वो state government, Orissa state government ने लॉन्च करी है। लॉन्च की गई है नवीन पटनायक जो वहाँ के सीएम हैं। इसका उद्देश्य है, इस पहल का उद्देश्य कच्चे घरों को पक्के घरों में बदलना है। इस योजना के तहत जो पात्र लाभार्थी हैं 3 लाख रुपए तक का आवास ऋण प्राप्त कर सकते हैं और ऋण चुकाने की अवधि 10 वर्ष निर्धारित की गई है, ठीक। नेक्स्ट है, विश्व की पहली तरल हाइड्रोजन संचालित नौका का नाम क्या है जिसे अप्रैल 2023 में सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था? World first liquid hydrogen power ferry, ठीक है, तो उसका नाम है एम एफ हाइड्रा, ठीक। देखिए हाइड्रा तो सब में ये कंफ्यूजन हो सकता, अब M F, M V, M S ये है इसमें, तो एम एफ हाइड्रा है इसका नाम। तो एम एफ हाइड्रा है जो लॉन्च किया गया नॉर्वे के द्वारा और नॉरलैंड कंपनी थी उसने डेवलप किया इसको। यह एक हाइब्रिड है, यानी ये बैटरी और तरल हाइड्रोजन ईंधन सेल दोनों पे चलती है। हाइब्रिड मतलब मिला, दो का मिला हुआ, ठीक है, तो ये बैटरी एंड लिक्विड दोनों पे काम करती है। नेक्स्ट है, मार्च 2023 में किस राज्य को पहली बार इलेक्ट्रिक ट्रेन मिली है? तो इलेक्ट्रिक ट्रेन मिली है किस राज्य को, ये क्वेश्चन पूछ रखा है, तो मेघालय को मिली है, ठीक।
नेक्स्ट है, मार्ग किलोमीटर की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा भारत का रेलवे क्षेत्र सबसे बड़ा है? तो लार्जेस्ट रेलवे जोन पूछ रखा है, कौन सा है? नॉर्दर्न रेलवे, उत्तर रेलवे। और ये तो सबसे बड़ा है लार्जेस्ट रेलवे जोन अगर हम रूट किलोमीटर के हिसाब से देखें तो। लेकिन सबसे छोटा कौन सा है? उत्तर पूर्व, नॉर्थ ईस्ट, ठीक है, जो नॉर्थ ईस्ट वाला पार्ट है वो सबसे छोटा है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय रेल संग्रहालय किस शहर में स्थित है? तो ये न्यू दिल्ली में है, ठीक है। एक फरवरी 1977 में स्टैब्लिश हुआ था। चाणक्यपुरी जो नई दिल्ली है वहाँ पर राष्ट्रीय रेल संग्रहालय है, नेशनल रेल म्यूजियम है। नेक्स्ट है अपना व्योव्रत भारतीय जनता पार्टी भाजपा के नेता ओम प्रकाश कोहली का फरवरी 2023 में निधन हो गया। वह किस राज्य के पूर्व राज्यपाल थे? ठीक, तो वो गुजरात के पूर्व राज्यपाल थे। तो ओम प्रकाश कोहली जी जिनका बॉर्न प्लेस दिल्ली है, उनका ऑक्यूपेशन वो पॉलिटिशियन थे एक, और बीजेपी पार्टी से थे। वो नाइनटीन गवर्नर रहे हैं गुजरात के, 2014 से 19 तक उन्होंने सर्व किया था वहाँ, ठीक। नेक्स्ट है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन पूछ रखा है, नंद किशोर सिंह जी। नेक्स्ट है, 2025 आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा इंडिया, ठीक। और मैं इसमें ज़्यादा, वैसे तो पूरे में एक्सप्लेनेशन लाई हूँ, लेकिन अगर आपको मेरी डिटेल में हर एक टॉपिक में डिटेल में वीडियो देखनी है तो मेरे चैनल में जाके देखिए, ठीक है। इसमें ये आपका एक क्विक रिवीजन है, इसीलिए मैं एक बहुत जल्दी जल्दी आपको क्विक रिवीजन करा रही हूँ ताकि आपको बहुत सारे मैक्सिमम क्वेश्चंस कवर हो सकें। तो क्या बात चल रही थी यहाँ पर 2025 ICC women cricket world cup की, जो कि इंडिया मेज़बान करने वाला है, ठीक है। तो होस्ट कंट्री रहेगी इंडिया, जो कि एडिशन रहेगा थर्टीन्थ। और अगर हम इससे पहले की बात करें ट्वेल्थ एडिशन की, जो कि 2022 में हुआ था, वो न्यूजीलैंड ने होस्ट किया था, ऑस्ट्रेलिया विनर रही थी और रनर अप इंग्लैंड रहा था, ठीक। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र में निम्नलिखित में से किस खाड़ी में भारत की पहली ट्रेन ट्रैक समुद्र के नीचे रेल सुरंग का निर्माण किया गया? इंडिया की first twin track under sea rail tunnel का निर्माण किया गया, ठीक है। किस खाड़ी में ये पूछ रखा, निम्नलिखित में से किस खाड़ी में? तो ये किया है थाने, ठीक है, थाने क्रीक में। तो ये सेवन किलोमीटर लॉन्ग है। यह Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor पर 21 किलोमीटर लंबी सुरंग का एक हिस्सा है, जो बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में भूमिगत स्टेशन को महाराष्ट्र से सिलफाटा से जोड़ेगा, ठीक। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय रेलवे संघ और रेलवे सुरक्षा बल ने फरवरी 2023 में किस शहर में 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस 2023 का आयोजन किया? तो ये जयपुर में। एटीन्थ वर्ल्ड सिक्योरिटी कांग्रेस 2023 का जयपुर में, तो एटीन्थ मतलब एटीन्थ एडिशन था इसका, ठीक। तो वर्ल्ड सिक्योरिटी कांग्रेस जिसका एडिशन था एटीन्थ, और ये हुआ जयपुर में हुआ, और इसका थीम था railway security strategy responses and vision for future. Organise किया गया ये international union of railway and railway protection force के द्वारा।
नेक्स्ट है विश्व कैंसर दिवस 2023 का विषय क्या है। देखिए वर्ल्ड कैंसर डे 2023 ये तो हर किसी को पता होगा, 4 फरवरी को मनाया जाता है, लेकिन थीम कोई नहीं पढ़ पाता और क्वेश्चन थीम से आ जाते हैं। जो क्वेश्चन आप छोड़ते हैं वही क्वेश्चन बन जाते हैं। Close the care gap. Next है अपना पीएम मित्रा योजना के तहत कितने मेगा टेक्सटाइल पार्क स्थापित किए जाएंगे। मेगा टेक्सटाइल पूछ रखे हैं पीएम मित्रा के अंडर कितने स्थापित किए जाएंगे, 7। और कहाँ कहाँ? तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश एंड उत्तर प्रदेश में। ठीक है, तो यहाँ तक की डिटेल में लिस्ट थी। इस बार का ये पार्ट 4 है। मुझे उम्मीद लगती है आपको काफ़ी पसंद आई होगी और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।